नमस्कार बच्चों, आज हम आपकी पुस्तक व्यवसायिक अध्ययन के भाग एक का आठवां अध्याय नियंत्रण पढ़ने जा रहे हैं। बच्चों, यह अध्याय आपके विषय में जो आप प्रबंधन की प्रक्रिया को पढ़ रहे हैं, उसका आखिरी अध्याय है। आपने इससे पहले प्रबंधन की प्रक्रियाओं में चार अध्याय पढ़े हैं, जिनमें नियोजन, संगठन, भर्ती व निर्देशन रहे। आप में अभी तक इस बात की समझ स्थापित हो गई होगी कि प्रबंधन या किसी भी प्रबंधक के द्वारा किया जाने वाला कार्य एक कई कार्यों की श्रृंखला द्वारा बनने वाला कार्य है। कोई भी प्रबंधक अपने कार्यकाल में एक प्रबंधक के तौर पर जो कार्य करता है, उसे इन विभिन्न चरणों में वर्गीकृत किया जाता है। अर्थात कोई भी प्रबंधक किसी भी प्रकार के दिए गए कार्य को पूरा करने के लिए इन सभी चरणों से गुजरता है। सबसे पहले वो नियोजन करता है। नियोजन में वो योजनाएँ बनाता है, उद्देश्य निर्धारित करता है, विभिन्न विकल्पों को ढूंढता है, उनमें से सर्वश्रेष्ठ विकल्प को चुनता है, उसके द्वारा काम का क्रियान्वयन करता है, फिर काम को करने के लिए अपनी संस्था में एक संगठन या संगठनिक ढांचा तैयार करता है। उस ढांचे में विभिन्न पद, विभिन्न लोगों के पदों का निर्धारण करता है। उन पदों के लिए विभिन्न प्रकार के लोगों यानी कर्मचारियों की भर्ती करता है। इसके पश्चात भर्ती किए गए कर्मचारियों के द्वारा काम को करवाने के लिए उन्हें निर्देशित करता है। हमने पिछले अध्याय में देखा कि निर्देशित करने के लिए एक प्रबंधक कई तरह के काम करता है, जैसे कि वह पर्यवेक्षण भी करता है, इसके अलावा वह मार्गदर्शन करता है, वह अभिप्रेरणा देता है, वो अपनी नेतृत्व शैली के द्वारा अपने दल को, अपनी टीम को या अपने कर्मचारियों को साथ लेकर आगे की ओर बढ़ता है। वह समस्याएँ आने पर या समय-समय पर तरह-तरह के संचार माध्यमों द्वारा उनसे संप्रेषण करता है। तो इस प्रकार इन अनेक चरणों से गुजरते हुए एक प्रबंधक अपने कार्य की एक-एक कड़ी को जोड़ते हुए संगठन को उसके उद्देश्यों की ओर लेकर जाता है। अब नियंत्रण का जो अध्याय है वह इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि यदि कोई प्रबंधक सही समय पर सही तरीके से कार्य की प्रगति की जाँच ना करे और होने वाली कमियों को समय पर नियंत्रित ना करे, तो इससे पहले के किए गए सभी कार्य, सभी चरण और सारी मेहनत एक तरह से व्यर्थ हो जाएगी। नियंत्रण एक बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य है। इसमें अधीनस्थों से नियोजित परिणामों की इच्छा रखने के लिए या उन इच्छाओं की पूर्ति के लिए प्रबंधक उनके क्रियाकलापों पर नियंत्रण रखता है, उनकी जाँच करता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि नियंत्रण संगठन में नियोजन के अनुसार क्रियाओं को निष्पादित करने से जुड़ा हुआ है। नियंत्रण का ही चरण है जहाँ पर एक प्रबंधक यह सुनिश्चित करता है कि जो योजनाएँ पहले बनाई गई थी, जो उद्देश्य पहले रखे गए थे, उन उद्देश्यों की तरफ और उन योजनाओं की ओर क्या हमारा संगठन और हमारे कर्मचारी सही तरीके से अग्रसर हैं? क्या हम समय पर अपने उद्देश्यों को प्राप्त कर पाएँगे? क्या हमारे कार्य हमारी योजनाओं के अनुरूप चल रहे हैं या नहीं? और यदि नहीं चल रहे हैं तो उसकी क्या वजहें हैं, उसकी में क्या कमियाँ आ रही हैं, उन कमियों को दूर कैसे किया जाए, उसके लिए क्या कदम उठाए जाएँ ताकि हम समय पर और सही तरीके से कुशलतापूर्वक अपने उद्देश्य पूरे कर सकें। इसलिए नियंत्रण को एक बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य समझा जाता है। इस अध्याय में हम बहुत छोटी-छोटी बारीकियों पर चर्चा करते हुए नियंत्रण के कई पहलुओं को जानेंगे। हम देखेंगे कि नियंत्रण क्यों इतना महत्वपूर्ण है, उसमें क्या कमियाँ हैं, क्या नियंत्रण की प्रक्रिया पूरी तरह से एक सर्वश्रेष्ठ प्रक्रिया है जो हमें सभी समस्याओं का समाधान देगी, नियंत्रण कैसे किया जाए, उसमें क्या-क्या कदम या चरण आते हैं, वह नियंत्रण करने की विधियाँ क्या हैं। तो आइए शुरू करते हैं और इस समझ के साथ आगे बढ़ते हैं कि नियंत्रण किसी भी प्रकार के प्रबंधन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। नियंत्रण हर तरह के संगठन में और हर स्तर के प्रबंधक के लिए एक अनिवार्य कार्य है। इसलिए यह कहना गलत नहीं होगा कि प्रबंधन में नियंत्रण एक सर्वव्यापी कार्य है, यानी हर जगह, हर संगठन में हर तरह के प्रबंधक को नियंत्रण करना पड़ता है। यह प्रत्येक प्रबंधक का प्राथमिक कार्य भी है। प्रबंधक का कोई भी स्तर हो, चाहे वो शीर्ष, मध्यम या निम्न स्तर हो, सभी प्रबंधकों को अपने अधीनस्थ कर्मचारियों की क्रियाओं को नियंत्रित करने के लिए यह कदम उठाना पड़ता है। लेकिन कई बार नियंत्रण को प्रबंध के प्रक्रिया का अंतिम चरण मान लिया जाता है। ऐसा करना भूल होगी। कहने का तात्पर्य यह है कि नियंत्रण करने के बाद एक प्रबंधक का कार्य खत्म नहीं हो जाता। नियंत्रण करने के बाद एक प्रबंधक पुनः अपने इस चक्र में वापस जाता है और वह नियोजन से वापस शुरू करता है, यानी नियंत्रण और नियोजन आपस में जुड़े हुए हैं। इस पर भी हमें चर्चा करनी चाहिए। जैसा कि मैंने कहा, नियंत्रण किसी भी प्रबंधन के लिए या प्रबंधक के लिए अंतिम कार्य नहीं हो सकता। इसे समझने के लिए हमें नियंत्रण और नियोजन में संबंध समझना होगा। नियोजन जो कि प्रबंधन का पहला कदम या चरण है और नियंत्रण जो कि कहने को उसका आखिरी चरण है, ये दरअसल आपस में वापस मिलते हैं। नियंत्रण के बाद पुनः हमें नियोजन पर जाना होता है। दोनों एक दूसरे से बहुत प्रत्यक्ष रूप से जुड़े हुए हैं। आइए जरा इस बात को समझते हैं।
अब मान लीजिए एक प्रबंधक किसी कर्मचारी के कार्यों को नियंत्रित करना चाहता है, वह देखना चाहता है कि यह कर्मचारी दिए गए कार्य को कर रहा है कि नहीं। अब मेरी बात में ही यह शब्द शामिल है कि दिए गए कार्य को कर रहा है कि नहीं। अब यदि क्या कार्य दिया गया था वह ही स्पष्ट नहीं होगा, यदि कर्मचारी को दिया गया उद्देश्य ही स्पष्ट नहीं होगा, तो हम नियंत्रण किस बात का करेंगे? और यह उद्देश्य कब निर्धारित होता है? यह नियोजन की प्रक्रिया में निर्धारित होता है। यानी जब हम नियोजन करते हैं तो हम उद्देश्य निर्धारित करते हैं, हम यह सोचते हैं कि हमें क्या प्राप्त करना है, हमें किस ओर बढ़ना है, और उसके अनुसार कर्मचारियों को कार्य दिए जाते हैं। अब बिना नियोजन के हम नियंत्रण किस बात का करेंगे? बिना नियोजन के तो नियंत्रण अर्थहीन होगा। एक प्रकार से इसमें कोई दृष्टि नहीं होगी, हम कुछ देख नहीं पाएँगे कि हमें किस चीज़ का नियंत्रण करना है। हम यह नहीं बता पाएँगे कि कर्मचारी काम ठीक से कर रहे हैं या नहीं, क्योंकि हमें ये पता ही नहीं है कि काम करना क्या था या उद्देश्य क्या था। उसी तरह बिना नियंत्रण नियोजन भी दृष्टिहीन है, क्योंकि यदि आपने योजनाएँ बना ली लेकिन आप समय-समय पर यह नहीं देख रहे कि योजनाएँ ठीक प्रकार से क्रियान्वित हो रही हैं कि नहीं, हम अपने योजनाओं की तरफ बढ़ रहे हैं और हमारे कर्मचारी उसके अनुसार काम कर रहे हैं कि नहीं, यह देखने के लिए नियंत्रण जरूरी है। यदि हम नियंत्रण नहीं करेंगे तो योजनाएँ बनाने का क्या फायदा। तो कहने का तात्पर्य यह है कि नियोजन के बिना नियंत्रण अर्थहीन है और नियंत्रण के बिना नियोजन दृष्टिहीन है। यदि हम नियोजन के चरण में मानकों का निर्धारण नहीं करेंगे तो प्रबंधक को नियंत्रण करने के लिए कुछ होगा नहीं। यदि नियोजन नहीं है तो नियंत्रण का कोई आधार नहीं होगा। इसलिए कहते हैं कि नियंत्रण के लिए नियोजन पूर्ण रूप से स्पष्टतया आवश्यक है। बिना नियोजन के नियंत्रण करना नितांत मूर्खता ही होगी कि हम किस बात का नियंत्रण कर रहे हैं, हमें जब उद्देश्य ही नहीं पता। बिना नियोजन इच्छित निष्पादन की कोई पूर्व निर्धारित उपयोगिता नहीं होगी। हम यह नहीं देख पाएँगे कि हमारा जो निष्पादन है वो सही है कि नहीं। तो इस प्रकार यह बात तो स्पष्ट हो गई कि नियंत्रण और नियोजन दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और एक दूसरे के लिए बहुत जरूरी है, एक दूसरे के बिना दोनों का कोई काम नहीं। इसके अतिरिक्त यह भी ध्यान रखना चाहिए कि नियोजन एक बौद्धिक प्रक्रिया है। इसमें हम सोचते हैं, हम अपने कार्यों का उच्चारण करते हैं, हम खोज का विश्लेषण करते हैं, लक्ष्यों की उपलब्धि के लिए उपयुक्त कार्य विधि का निर्धारण करते हैं। तो यह एक बौद्धिक क्रिया है क्योंकि इसमें हम अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके सोच विचार अधिक करते हैं। वहीं नियंत्रण इस बात की जांच करता है कि क्या निर्णयों की अपेक्षित परिणामों में परिवर्तित करने की क्रिया ठीक चल रही है, क्या हमने जो निर्णय लिए हम उनको परिणामों में परिवर्तित कर पा रहे हैं या नहीं।
इस प्रकार जहाँ एक तरफ़ नियोजन एक आदेशात्मक प्रक्रिया है, जिसमें सोच विचार कर निर्णय लेकर नीतियाँ बनाकर आदेश के रूप में आगे दिया जाता है, जबकि नियंत्रण एक मूल्यांकन प्रक्रिया है, इसमें यह देखा जाता है कि लिए गए निर्णय ठीक प्रकार से क्रियान्वित हो रहे हैं कि नहीं। इन दोनों ही विषय वस्तुओं से जुड़ी एक और बात हमें समझ लेनी चाहिए कि जहाँ नियोजन एक तरफ़ भविष्य में झांकता है, इसमें हम यह सोचते हैं कि आगे हमें क्या करना है, हम आने वाले समय में क्या उद्देश्य प्राप्त करना चाहते हैं, उसके लिए हमारी कार्यविधि क्या होगी, तो हम भविष्य की सोचते हैं। वही नियंत्रण एक निश्चित समय अवधि के बाद उस अवधि में किए गए कार्यों की जाँच करता है, तो नियंत्रण पीछे की ओर क्रिया का अवलोकन करता है। नियोजन भविष्य के लिए किया जाता है, जिसका आधार भविष्य की दशाओं में भविष्यवाणी के ऊपर निर्धारित होता है, तो वही नियंत्रण पीछे की ओर देखता है। अतः नियोजन में आगे देखना सम्मिलित है, इसलिए यह प्रबंध का दूरदर्शी कार्य कहलाता है। इसके विपरीत नियंत्रण में भूतपूर्व क्रियाओं की शव परीक्षा यानी पोस्टमार्टम किया जाता है, जो इस बात का पता लगाती है कि मानकों में कहां-कहां विचलन है, क्या कमियाँ हमारे काम पर रह गई, यानी नियंत्रण पीछे देखने वाला कार्य है। लेकिन यह बात भी समझ लेनी चाहिए कि हम केवल यह नहीं कह सकते कि नियोजन पूरी तरह से भविष्य पर आधारित है और नियंत्रण पूरी तरह से भूत पर आधारित है, बल्कि दोनों ही चीजें भविष्य और भूत दोनों से जुड़ी हुई हैं। जैसे कि नियोजन भविष्य पर आधारित है, यह तो बहुत स्पष्ट है कि हम आगे की योजनाएँ बनाते हैं, लेकिन जरा सोचिए, क्या हम आगे की योजनाएँ पीछे की गलतियों से सीखे बिना बना सकते हैं? और यदि बनाएँगे तो क्या वो सही योजनाएँ होंगी? योजनाएँ बनाने के लिए हमें बीते गए समय में अपने किए गए कार्यों का अवलोकन करना होता है, हमें उनसे सीख लेकर फिर आगे योजनाएँ बनानी होती हैं। तो हुआ ना नियोजन भी पीछे देखकर फिर आगे की तैयारी, यानी नियोजन में भी हम भूतकाल और भविष्यकाल दोनों के बारे में सोचते हैं। ठीक उसी तरह नियंत्रण, जहाँ एक तरफ भूतकाल में किए गए कार्यों की जाँच पड़ताल है, लेकिन वहीं नियंत्रण से निकले परिणाम हमें भविष्य के लिए तैयार करते हैं, तो नियंत्रण भी कहीं ना कहीं भविष्य से जुड़ा हुआ है। तो दोनों ही नियोजन और नियंत्रण भूत और भविष्य दोनों से जुड़े हुए हैं। तो इस प्रकार हमने नियोजन और नियंत्रण से जुड़ी हुई तीन बातों को समझा। सबसे पहली बात कि नियोजन बिना नियंत्रण अर्थहीन है और नियंत्रण बिना नियोजन दृष्टिहीन है। दोनों एक दूसरे को पूरा करते हैं, एक दूसरे के पूरक हैं। दूसरी बात, नियोजन जहाँ एक तरफ बौद्धिक क्रिया है, जहाँ ये आदेशात्मक क्रिया है, वहीं नियंत्रण एक प्रकार की मूल्यांकन क्रिया है। तीसरी बात, नियोजन और नियंत्रण दोनों ही भविष्य और भूत दोनों को लेकर चलते हैं। यह समझने के बाद अब हम और अच्छे से इस बात को समझ सकते हैं कि नियंत्रण कितना महत्वपूर्ण है।
नियंत्रण के बिना हमारे प्रबंधन की पहली क्रिया ही अर्थहीन हो जाएगी। इसलिए नियंत्रण को बहुत अच्छे से सोच समझकर किया जाना चाहिए, समय समय पर किया जाना चाहिए। आइए अब आगे बढ़ते हैं और नियंत्रण के कुछ और पहलुओं पर भी चर्चा करते हैं। अभी तक यह बात तो हम समझ ही चुके हैं कि नियंत्रण कितना महत्वपूर्ण है, लेकिन आइए इसके महत्व को कुछ बिंदुओं के द्वारा और अच्छे से समझते हैं। सबसे पहली बात कि नियंत्रण संगठनात्मक लक्ष्यों की प्राप्ति में सहायता करता है। जो लक्ष्य व उद्देश्य हमने पहले निर्धारित किए वह पूरे किए जा रहे हैं और हम उसके तरफ सही समय पर सही तरीके से अग्रसर हैं या नहीं, इसकी पुष्टि नियंत्रण के जरिए होती है। दूसरा, नियंत्रण मानकों की यथार्थता को जांचता है। इसका अर्थ यह हुआ कि नियोजन के समय हमने जो उद्देश्य या मानक निर्धारित किए थे, जिनके आधार पर हम नियंत्रण करते हैं, नियंत्रण के बाद हमें कई बार यह भी पता लग जाता है कि वो मानक ठीक थे कि नहीं। मान लीजिए हमने किसी दल या किसी कर्मचारी के लिए एक महीने में 100 इकाइयों के उत्पादन का लक्ष्य रखा। हमने जब जांच की तो हमने पाया कि उत्पादन 100 का नहीं बल्कि 80 से 90 के बीच का हो रहा है। हमने सभी तरह की कोशिशें की, बार-बार देखा, लेकिन बार-बार यह पाया गया कि उत्पादन 80 से 90 इकाइयों का ही हो पा रहा है। इसके आधार पर आप यह सोच या कह सकते हैं कि हो सकता है सारी कोशिशों के बावजूद उत्पादन इतना ही हो पाए, शायद हमारी या हमारे कर्मचारियों की क्षमता ही इतनी हो। तो ऐसे में जो 100 इकाइयों का हमने मानक निर्धारित किया या जो उद्देश्य निर्धारित किया, कहीं ना कहीं उसमें कुछ त्रुटि है, हमें उसे ठीक करना चाहिए। इसका विपरीत भी हो सकता है। यदि हमने मानक 100 इकाइयों का रखा है और हर बार उत्पादन इससे बहुत अधिक हो रहा है, तो हमें अपने मानक को और बढ़ाने की आवश्यकता होगी। तो इस प्रकार नियंत्रण करने के बाद, जांच पड़ताल करने के बाद हम अपने मानकों की यथार्थता को भी आंक सकते हैं। इसके अतिरिक्त नियंत्रण कर्मचारियों की अभिप्रेरणा में सुधार लाता है। यह कर्मचारियों को अभिप्रेरित करता है, मोटिवेट करता है, क्योंकि यदि हमारे संगठन में नियंत्रण की विधियां अच्छी तरह से लागू होती हैं तो हमारे कर्मचारियों को यह पता रहेगा कि उन्हें कितना काम करना है, उन्हें मानक पता रहेंगे, उन्हें यह भी पता रहेगा कि यदि उन्होंने मानकों से आगे बढ़कर काम किया तो नियंत्रण के पश्चात उन्हें इसकी शाबाशी मिलेगी, उन्हें इसके बदले में उपहार मिल सकते हैं या अन्य प्रकार के फायदे उन्हें हो सकते हैं। तो ऐसे में कर्मचारी सदा अपने काम को उठाकर रखने की कोशिश करते हैं।
इसके अतिरिक्त ऐसे कर्मचारी भी होते हैं जो कई बार असहयोग का व्यवहार दिखाते हैं, जो निष्क्रिय होते हैं, जो अकर्मण्य होते हैं, जो कई बार ठीक से काम नहीं करते। तो नियंत्रण का चौथा महत्व यह है कि यह ऐसे कर्मचारियों को आदेश व अनुशासन में रखने का काम करता है। नियंत्रण के माध्यम से हमें पता लगेगा कि कौन से कर्मचारी अपने क्षमता अनुसार या उद्देश्य व मानक अनुसार काम नहीं कर रहे हैं। यदि बार-बार कहने पर भी वो मानकों के अनुरूप कार्य नहीं कर रहे हैं तो उनके विरुद्ध उचित कार्यवाही करने का निर्णय लिया जा सकता है। इस भय से ऐसे कर्मचारी कई बार अपने आप को अनुशासन में रखते हैं। तो इस प्रकार नियंत्रण कई वजहों से बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। लेकिन कई बार नियंत्रण की क्रिया में कुछ कठिनाइयाँ भी आती हैं। इसमें हमें कुछ सीमाएँ भी देखने को मिलती हैं। जैसे कि सबसे पहला कि नियंत्रण की पूरी प्रक्रिया मानकों पर आधारित है और कई बार ये मानक परिमाणात्मक रूप में निर्धारित करना कठिन हो जाते हैं। कई बार मानकों का परिमाण या मूल्य निर्धारित करना मुश्किल हो जाता है कि कितना काम सही होगा और कितना नहीं होगा, उसका माप क्या होगा, उसकी मूल्य क्या होगी। तो इसको निर्धारित करने में कठिनाई प्रबंधकों को देखनी पड़ती है। इसके अतिरिक्त नियंत्रण बाह्य घटकों पर नियंत्रण नहीं कर सकता, यानी कई बार कर्मचारियों के और हमारे संगठन के पूरी कोशिशों के बावजूद कार्य मानकों के अनुरूप नहीं हो पाता, क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं व्यवसाय का जो वातावरण है वो बहुत ज़्यादा परिवर्तनशील है। तो बाहर के कई घटक ऐसे हैं जिनके कारण हमारे कार्य पर असर पड़ता है। उन घटकों का हम नियंत्रण के द्वारा कुछ नहीं कर सकते, वो हमारे नियंत्रण से ही बाहर है। इसके अतिरिक्त कई बार नियंत्रण कर्मचारियों से प्रतिरोध का सामना करता है, यानी यदि नियंत्रण के विधियाँ बहुत ज़्यादा कठोर हैं तो कई बार कर्मचारी उसका प्रतिरोध करते हैं। कठोर ना भी होने पर कई बार कर्मचारियों की यह नीति होती है या उनका यह व्यवहार होता है कि वो नियंत्रण का विरोध करते हैं। वो ये पसंद नहीं करते कि उनके ऊपर इतनी ज़्यादा निगरानी रखी जा रही है, वह उनके ऊपर इतना ज़्यादा रोक टोक किया जा रहा है। ऐसे में कर्मचारियों का प्रतिरोध एक बड़ी समस्या बनकर खड़ा होता है। अंत में नियंत्रण कई बार एक महँगा सौदा भी साबित होता है, क्योंकि नियंत्रण करने की जो विधियाँ हम आगे सीखेंगे, हम देखेंगे, उसके लिए बहुत सारे खर्चे, बहुत सा समय लगाना पड़ता है। नियंत्रण के लिए भी बहुत सारी तैयारी करनी पड़ती है, उसके लिए बहुत कुछ समय और ध्यान लगाना पड़ता है, जो कि एक महँगा सौदा साबित होता है। तो नियंत्रण ठीक प्रकार से करना ही अपने आप में एक चुनौती है।
बच्चों, आज हमने नियंत्रण के अर्थ को बहुत विस्तार में देखा है। हमने नियंत्रण के महत्व को जानने के लिए इसकी नियोजन से तुलना भी की। व अभी हमने नियंत्रण के महत्व व इसकी सीमाओं को देखा। अब हम अगले भाग में नियंत्रण की प्रक्रिया को और इसके अंदर आने वाले चरणों को विस्तार से समझेंगे। इसके साथ हम संक्षेप में नियंत्रण की जो विधियाँ विभिन्न कंपनियाँ या विभिन्न व्यवसाय व्यवसाय जगत में मानते हैं या उनको उपयोग करते हैं, उन पर भी थोड़ी चर्चा करेंगे। अगले भाग को देखने से पहले आप जरूर आज के भाग में सीखी गई बातों को और अच्छे से पढ़ें व समझ कर रखें, ताकि आप अगले भाग में आकर नियंत्रण की विधि को समझ सकें। आज के इस भाग में इतना ही। धन्यवाद।